शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें करते हैं के लिए सब्सक्राइब करने विए सब्सक्राइब करें तो इन सारी फिरंधियों के लिए तुमें चाण डाल देता हैं तो सबके सब मेरी अप्पाद क्या हम बजाता हैं? अरे, कब तक अंदर बैठने का विचार है? जर्पी मुड़ बनता है, पत्नी जुका तौरा पड़ जाता है पता नहीं, घंटों बात्रूम में बैठकर करते क्या है? यहां वक्तिचे लड़ रही हो? वही अराम से हल्का भी नहीं होने दोवी, क्या? एक बार मुझे पता चल जाए कि तुम बात्रूम में बैठकर करते क्या हो, तो फिर… अरी भागवान, हमारी शादी को पैती साल हो गए जब देखो शक करती रहती हू यार, तो कभी हमारी सात त्यारदरी बाती भी तु किया करो हम पच्पन के क्या होगे, तुमने तो हमारी रोमांस की दुखानी बंद कर दे चलो मुका अच्छा है, इस दाना में अरी चलो हटो, उस तो शर्म करो, इस उम्र में लोग पूजा पाट करते हैं और तुम्हारे दिमाग में तो सिर्फ बासना और जुवान पर गंदी बाते ही रहती हैं पटानी किस विट्टी के वनी हो, ओम नमस्षिवाई, ओम नमस्षिवाई, ओम नमस्षिवाई और हां, नास्ता तयार है, इससे पहले कि ठंडा होजा जाके कर लीजे ओमनमा श्मचभा ईय मैं श्मच है। अरे पाबाजी आप यहाँ? तुम्हें सारी बेन करतो हुँद अच्छी लग रहेंगे इसले तुम्हें पास आखर लेगे लेगे वैसे आज तुम्हारा देवर आ रहा है बाबी को तो सर्ग आई पड़ेगा ना? तेगे ने? अरे आप जी राजेश का फोन आ रहा है अरे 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 आजो हलो मिल गई आपको फुरसत? सौरी यार बात बुरी तुरह फसा हुआ था? अब अगे सा नहीं होगा चरो जाओ माफ किया अब यहीं नहीं आरा आरे हो ना राजेश इस बार कोई बहाना नहीं चलेगा आन नहीं भड़ेगा ठीके ठीके थोड़ा सा टाइम दे दो मुझे मैं बुछ करता हूँ राजेश दो साल हो गया है मुझे भी आपकी याद आती है ठीके आगे से मापको आने के लिए कभी बोलिंगे ही नहीं तेरी माँ भी तुस्से बात महीं करेगी अच्छा ठीके माँ सब लोग मिलकर मुझे एमोशनल प्लेकमल कर रहे हो अगले महीने आ जाओंगा अच्छा मैं रखता हूँ बात मैं फोन करूँगा बाई चल ठीके बाई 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 तु चिंता मत कर और अगले महीने वो घर आ रहा है आप तु चल के नाष्टा गर ले बन्ना मैं तुझे भी नाट लगाऊंगी चल अगर आपकी पूजा खत्म होने का इंतजार कर रही थी मा के बिना पेटी कैसे नाष्टा कर सकती है साथ में करते है चलो पेटी वैसे आप बड़ी खुछ दिखाई दे रही है हाँ चोटा बेटा जो आ रहा है आपका लगता है प्रमोध आ गया अरे बेटा तु आ गया कबसे हम लोग ते रहें कुजार कर रहे थे आप यह खड़ा रहेगा कि अंदर भी आएगा प्रिटा यह लड़की कौन है तेरे साथ में मा यह आपके बव प्रियंका है हम लोग नों एक दुश्य से डैले में मिरे थे वही प्यार हुआ पिर हम लोग वना शादी कर ले थे मा प्रिजेगा सब कुछ इतना जल्दी वह आप लोगों को बताने का मौका ही नहीं मिला इतनी भी क्या जल्दी थे हाँ? अरे मा हूँ मैं तुम्हारी तुम्हारी शादी को लेकर मेरी भी कुछ अर्मान से मा मैं जानता हूँ अरे शीला तुम्हारा बेटा ठीकी तो कह रहा है? आज कलके बच्चे अपना जीवन साती खुच चुनते हैं और हमने छोटी बहु को तो आते ही पसंद कर लिया मैरा मतलब स्विकार कर लिया था देखो देखो कितनी त्यारी और सुंदर बहु है है ना? अरे बहु की जगा पहर में नहीं मेरे दिल में मतलब आज साथ खुचर के दिल में होती है बादी मा को समझाओ ना आप माजी अम मान भी जाओ ना जो हुआ उसे भूल जाओ देखो ना कितनी प्यारी है हम? इसे स्विकार कर लो और जल्दी से अपना अशरवाद दो अगल-बगल वाली लोग देखेंगे तो क्या सोचेंगे लेकिन हमको आने से पहले एक पार खवाट्य कर देता अगल-गल वाली लोग देखेंगे तो क्या सोचेंगे अगल-गल पुछ तो करते हैं माँ आप चिंता मज किजिए तेंक ऐसा बसा कुछ नहीं सोचेंगे बस आप अपनी छोटी भव को अपना लेज़े अरे तुम लोग यहीं सब खड़े-खड़े क्या कर रहे हो अरे भाई चलो अंदर कुछ चाय पानी हो जाए हमारे घर में पहले बार छोटी बहु आई है इसका मुझ तो मिटा करो है ना तब तक मैं कमरा सजवाता हूँ आप बटात कि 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 वदया कि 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 कring इस थोटी का रच्च के मेरा तेरा बाप नहीं रह सकता छोटीगों की आज इस घर में मेली रात है इस रात को मैं व्यादकार रात बराद होगा अभी तो शुरू किया है चलो ना कुछ और ट्राइ करते है सच में ठग गया हूँ यार अब नहीं होगा मुस्य रोमो तुमारा रोज का हो गया है शुरू गोते ही तक जाते हो मैं तुमारी गर्फरेंड नहीं हूँ बीवी हूँ मुझे खुश रखने तुमारी सिम्मेदारी है प्रिंका मैं मशीन नहीं हूँ हर चीज की लिमिट होती है तुमें मर्दाना प्रॉब्लम है ना तुम डॉक्टर को जाके दिखा दो फिर रोज रोज का मुझसे नहीं ठेला जाएगा इसो की कमी की वज़े से तुम मेरी जरूरते तुम पूरी कर नहीं पाते हो पत्नी सुख अब तो पत्नी सुख भी अच्छे से नहीं देते हैं क्यों के लगता है किस मज़धार में फस कई देखो परिंका अबली बास से मिरी मजदानगी प्सावाद मत उठानगो अब तुम पाइदा है यसी मजदानगी का क्या फाइदा जो अबनी पत्नी को पत्नी सुख भी ना दे पाइदा लगते ही अच्छे साल के लडगी का चोव शकते हैं विडिमात मेरा बेटा हो के एक लड़की के सामने आर गया लेकिन बेटा गावरा मत महीं हो ना वैसे भी छोटी भॉव को अमारे अंदर का जोस दिखाया है आवा एक आप मजा अब मना के कोई फायदा नहीं है पापा जी आप मुझे लगा प्रमोद है अब पीछे प्रमोद हो या हम बात तो यह कि ना चूटी भॉग मैं समझी नहीं इसका मतलब हम तुम्हें बात में समझाएंगे पहले ही बता कि तुम्हें क्या हुआ है मैं सुम्हे से देख रहा हूँ हमारी फूल जैसे पहूँ मुर्जाय मुर्जाय से लग रही है तुम्हारी खामुशे हम समझ रहे चूटी भॉग क्या तुम्हें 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 पर दिक्कत है क्या तुम्हें वो खुष्णे रखता यह सब बाते इन्हें कहसे पता हैं अब कहना क्या चाहते हैं अरे वो क्या है ना बेटा कल ना तुम्हारे दोनों के कमरे से कुछ जगणने के आवाज आ रहे थी मुझे लगा प्रमुर की वदसे तुम ना राज हो तो हमसे रहाने गया इसलिए तुमसे पोची लिया देखो अगर कुछ तकलिप हो तुभी ना संगोज के हमें कोता सकती हो हम इस गर के बड़े हैं हमारी चोटी बहु की हर तकलिप को चुटकियों में दूर कर देंगे मारा क्या सोच रहे हो अवे बताओ हमारे पास अर समस्य का समाधाना है अरे बेटे स्वडी पपा प्रियंका बिना आपकी बात का जवाब दिये चले की कोई बात ने मेटा चोटी बहु इस गर बे नहीं नहीं है इना अर्श बेक्राइब की उपच उदास दिखाए दिये रही थी इसले मैं उससे बात करने चलाया तुम्हारा दिमाग ख़ाब है क्या पापा कुछ बात कर रहे थे कुछ पूच रहे थे तुमसे और तुम हो कि बिना उनकी बात का जवाब दी यहाँ चली आई सिर्फ इसलिए कि तुम सब के सामने अच्छी बहु बनके रह सको कुछ ऐसा करो कि सब को अपने फेवर में ले सको ताकि कल को अपनी बिजनिस के लिए पैसो के जोदत पढ़ने पर पापा से मुह मागी रखम ले सको अपना मकसद पूरा हो जाए कि फिर आम यहां से चली जाएंगे पर ऐसा तो तब ही होगा ना जब तुम सब को यहां खुश रखोगी मैं यहां किसी को खुश करने नहीं आई कि तुम पती हो मेरे तुम मेरी जरूरतों का ख्याल नहीं रखते हो तुम अपने पापाजी से कैसे अपने पार्टर को मनाते हो सुबह राजेश का फोन आया था वो कह रहे थी कि उन्हें बिस्टेस मेराने के लिए कुछ दस लाग रुपे की जुरूरत है वा तो ठीक है राजेश को बोलना कि अपने पापा से बात कर ले पैसे मिल जाएंगे मभी जी आप तो जानती है ना पापा जी से पैसे लेना कितना मुश्किल है अब मैं तो कॉषिश कर रही हूं लेकिन लेकिन क्या लेकिन पापा जी फ्री हो तब तो मैं बात करूँ ना जबसे ये नई ब़ू आई है देल राज सुबेशाम बस इसी की आवबभभत में लग चोटी वो, प्रियांका, कहा हो, जल्दी आओ हमारे पास. जी, पापपा जी, बुलाया आपने? बहुत, तुमें सर्प्राइस पसंद है ना? तो आ जहां, अपनी चोटी वोवगे एक सर्प्राइस देंगे. यह सरी, नए-नएज घर में आयो, तो हमने अविदो कोई तोफा नहीं दिया. और बिनादियां, चुप बैठेंगे वी नहीं. क्यों, वागवान? यह देखो. वाव, बहुत खुबसूरत हा रहे हैं. मेरा संदर? हाँ. अमीजी, यह तो मेरको आपकाहर लग रहा है. लग नहीं रहा है, यह हमारा ही हार है. चुप लेने. चाहिए. चाहिए. सुभी, यह तो अपना खांदानी हार है. फिर इसको देने से पहले एक बार आपनमे से पूछा तूने? अब इसमें पूछने की क्या बात है भागवान? हमारी चोटी बहु नहीं नहीं इस घर में आई है. अभी हमारे खांदान को आगे बढ़ाएगी. वैसे अब देखा जाया है, तो इस हार पे इसी का ही हाक हुआ ना? पर कम से कम एक बार देने से पहले मुझे से पूछ तो लिया होता. अरे इसमें पूछने की क्या बात है भागवान? अब सारी बाती है ही करोगी. तो मोत्ती मा, उमारी दवाये का टाइम हो गया है. जाओ, अपने कमरे में जाओ और अपने दवा ले लो. जाओ यासे. बड़े भाव, एक गास पानी लाना तो हमारा गला सुकुरा है. इलाई. केसा है भाव? बहुत प्यार. तो फिर अपने संदर गले में पहन लो ना, लाओ मैं पहना देता हूँ. पोपडी, मैं पहनूंगी जरी, लेकिन अपने रूम में जाते हूँ. थैंक्यू, इतना प्यारा सप्प्राइब करें. थैंक्यू. थैंक्यू. पापजी, पानी. पापजी, पानी. यह. लो. पापजी, मुझे आपसे कुछ ज़ुरी बात करनी है. क्या बात करनी है, मीटा? वो राजेश का फोन आया था. वो कह रहे थे क्यूने बिजनस में इंवेस्टमेंट के लिए कुछ दसलाग रुपे की ज़ुरूरत है. दसलाग? ठीक है, पर इसके बदले में अने क्या मेंनेगा? क्या मतलब है आपका? मतलब? राजेश को बच्चा नहीं है. वो खुद कमाता है. बिजमेस कर रहा है. अगर आइसे में हम उसको दसलाग रुपे देंगे, तो फिर हमारा भी कुछ फाइदा होना चाहिए ना? राम वही करना चाहिए इसमें फाइदा हो. तो किस फाइदे से आपने अपने छोटी बहु को पांच लाग पेकर नेकलेस दे दिया? क्या मतलब है तुमारा? मतलब यह पापाजी, कि जिद दिन से प्रयांका इस घर में आई है, उस दिन से आप उसको कोई न कोई तौफा दिये ही जा रहे हैं. तो यह आप बिना फाइदे के तो नहीं कर रहे होंगे, क्योंकि बिना फाइदे के आप पूल काम ही नहीं करते हैं. ठीक बोर रहे हुँ ना? अरे वह इस घर की छोटी बहुआ है और नहीं नहीं इस घर में आई है, तो उसका पहाग बनता है उस वापे बहुत. कीजिए पापजी, अगर आप इस ब्रह्मे हैं, कि मुझे कुछ समझ भी नहीं आ रहा, तो आप गलत हैं. क्योंकि मैं भी जब इस घर मिलना ही बहुबन कर आई थी, तो आप मुझे भी काखी साफे देते थी, लेकिन बाद भी मुझे समझ भया है कि इसके पीछे आपका मकसद दुछा है. देखो, तुम इस घर की बड़ी बहुँ, बड़ी नहीं. कुछ भी कहने से पहले, जरा सोच लेना, ऐसे यमें बदनाम मत करो, और ऐसे बैसे कुछ नहीं मिलेंगे, जाओ कहए दो अपने पती को, जाओ निखना ऐसे. मुझे यकीन नहीं हो रहा, कि पापाजी ने मुझे इतना महंगा हार दिया है, पूरे पाच लाग का हार है. एक बात तो है, जब से मैं इस घर में आयू, पापाजी मेरा बहुत ध्यान रखते है, मेरे छोटी-छोटी ठीसों का ध्यान रखते है. कभी उन्होंने फील ही उने दिया कि मैं इस घर में नहीं हूँ. बढ़िया है यार, तेरी तो लॉट्री लगी, लगता है पतिदेव से जादा ध्याद, तेरे समसुर जी तेरा लख रहा है. जिन्दिगी के असनी मज़े तो तू लुट रही है, अपने पति के साथ मुंबई शिप्ट होगर, अशी अशी है तेरी. एगा मैं, छो दिल्ली से लखनौ आगे अपने पति के साथ हूँ. मैं, तेरी जरूरतों का ख्याल तेरे सासुर जी रखते हैं, अगर तो अपने लिए एक पार्टनर भूड़ लेगी वहां, तो तेरी कामना भी नोडी हो जाएगी, और तो खुश भी रहेगी. मैं तुझे कॉल बैक करते हूँ. जब मुझे इनकी जरूरत होती है, तब इन्हें नीद आजाती है. चोटी भूग, हम जानते हैं कि तुम प्रमोच से खुश नहीं है. और हम यह भी जानते हैं कि तुम तिस कुशी से वंचित हो. हमसे बला बैतर इस घर में तुमारी तकलिव को पौन समझ सकता है. हम तो उसी दिन तुमारा उदास्तियरा देख कर समझ गए थे. हम बले पच्पन के हो गए, लेकिन हमारा दील और शरीर आज भी बीस साल के लड़के से कम नहीं है. देखो, तुम हमें अपना समझो. और खुल कर बताओ कि बात क्या है, तुमारे विल का बोज भी हलका हो जाएगा. पापजी, जितना आप मुझे समझते हैं, प्रमोट में समझते हैं. हम पत्ने हैं उनकी, लेकिन आज तक पत्ने सुखने हैं दिया. हमारे लिए जो उनकी जिन्मेदारिया हैं, उनके बारे में तो वो सोचते तक नहीं है. मैं जानता हूँ वो थोड़ा कमजोर है, इसलिए जल्दी ठक जाता है, लेकिन तुम किद्दा मत करो, मैं हो ना? छोटी वो, हम हमेशा तुमारे साथ हैं. इतनी प्यारी लड़की की जिन्दगी हमारे सामने बरबाद होती हुए, हम कभी नहीं देख सकते हैं. अब यह क्या है पापाजी? किसी को इसके बारे में पताने चलेगा, घर की बात घर पे रह जाएगा. देखो, तुमारी श्यादी शुदा जिन्दगी समझ जाएगी, तो सकता आगे चलकर तुमारे और परमत के बीच में खलेश होगा, और तुम उसे छोड़कर किसी और मरत के पास चली जाओगे, उससे इस गरती बदना नहीं होगी. और उसमें गलत क्या है? तुम राजी है, हम राजी हैं, बस बात कतम है. आज की रान पर तुमारे पास अच्सिस तोचना, और कर तुमारे चेरी के खुशी से मैं समझ जाओगा, कि तुम राजी हो के लिए. तोचक्क एंगी हैं, दॉường बाम, फस मत् ancora राजी हैं, आज की राजी हो 열 fils, सवाल ऑजी हो जात हती। झाल झाल पूरे तन्मन से कर रहे हैं तुम जल्दी से दवा ले लो और अराम से सोजाओ यह कुण सी नई दवाई है यह तो हमने पहले कभी नहीं खाई अधे वह क्या है कि मैं एक नई डॉक्टर के पास गया था अच्छ उसने कहा कि तुम्हारे पहरो का दर्द बिल्कूल ठीक हो जा प्रेसे लावाने लो और सोजाओ यहाओ, यहाओ, यहाओ ग्लास रहते हैं जाओ, यहाओ, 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 यहाओ इस तमसे धान घुने, तक है पहीत झाहाँ कि तेकि प्रवा जाएगी तुम्हें यहां इस्टा में क्या करें? वह ओो मम्मुची के सेर में तर्था, तो मं तब आने हूँ अच, अदाद काफी होगी एफ सजो मम्मीची के सर में तर्था तो मुझे क्यो मुजे क्यों नबता है पाकिर चल क्या रहा इस गार में? यह नीद की दवाई? पापाजी ने कभी बताया ने कि वुनीन की दवाई भी खाती है पापा वो अपनी बिजनस को आगे बढाने के लिए मुझे पैसे चाहिए थे यही कोई फंदा लाग रुपे है पापाजी मैंने आप से बात की ती ना इस पारे में चोटी बहु के कहने पर उमने पैसे कांद जब आपके बड़े बेटी ने आपसे पैसे मांगे तो पैसे नहीं थे आपके पास लेकिन छोटी बहु के कहने पर पर मोध भाईया को पैसे दे रहे हैं आप बड़ा अच्छा भी थारा के बीचते है आवाज भीजी करके बात करो बड़ी बढ़ी बात कर रहे हो अग जि जिन से इस खर में आई अब दोनों के बीच में क्या खिषड़ी पक रहे हैं आप नहीं है इस पर बात कर दो हुआ अपकी कि जीए भीया तो आपको गुरा लग्वें भी आपको सच्चाई ने पता तो आपको सच्चाई पता चलेगी आपके तारों तर्दें कि सच्चाई आपके नहीं कहते हैं, साफ़ जापके, उनके सच की बाद करिया आप उसर सुनना है नो सुनिये का आप सीसी भी और हमारे सुसुर्जी के पीछ को ना जाय संपत है आपका भावी, उनिक्या मत्वास का रही है नहीं तो मैं भूल जाओंगा कि आपी निभावी मैं जानती थी कि आप मेरे किसी बात पर यह करेंगा ये देखिए दवाई सी, ये दवाई रोग पापाजी, मम्मी जी को खाने के बाद लेकर ठुला देखेंगे ये नीन की दवाई है नीन की, इसको खाते इन अच्छा खासा आगमें, अज़ तो प्रेस होना था अज़ पुरा यकीन हो गया है और तुम्हें तो अपना पती कहते हुए भी मुझे शर्म आ रही है और छूटी बहुँ, तुम्हें तो न, मेरा घर बरवार कटिया तुम्हें तो नर्क में भी जहे नहीं मिलेगी वहाँ आप सब लोगों को क्या हो गया आप खामखा प्रियंका भी अगले तिलजान दगा दें प्रीटा भाबी आप से जादा इस घर में इससत किया तुमारी मेरे पती, आपके पती से जादा लायक क्या होगे पापाजी की नसरों में पर मेरे पिता समान ससुर के साथ मेरा रिष्टा जोड़ दिया तुम्हें आपको की बहत माना था होला आप, जिए बंकर अना यानाथर, तुम्हें अच्छे से जानती हूँ करेख भूले अर्ष्टा के हाएं तुम्हें आपके लीडिया रिचाश्य के थिया है आपके अच्छे से एकर मेरा आपके से जाएंगे लाह हूँ करेख वार चाहँ का जी yolणा जाएंगे लूंवागे आपके लूड़ हूँ आहाँ जो और याद रखो दुबारा यहानी कि पोश्चिन सब करना अफिर जो यहां दे छोटी बोग अपने कमरे में ले जान अच्छा हुआ सब चले गए अब हमारे और प्रियंका के बेच कोई नहीं आएगा पुपाजी! पुप! पुप! किसे, किसे ला बार्दिया अप्रियुक्त अखिर अच्छा क्या हुआ? कि तुम्ये पिता का खुण करतीया? शर्षर, तरहसल प्रमोध की बीवी और हमारे ससुर्जी के बीच में नाजाय संबन्थें. इसी चक्र में प्रमोध ने इनका खून कर दिया. ये, ये देखिये ना, सब भूत पिया मेरे पास. प्रमोध बोड़ी के पंच्चतामा करके पोस्ट्र माटमगी बेचदो. और इसको लेच चलो. और आपलो, जिरोट्पड़ने प्रमोध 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 चेस्टेस्टन आना पडएगा. लेच चलो. व्यवो, जेट्टेजा. जेट्टेजा. देख, क्या हुआ तेरी आयाशी के चक्कर में? तेरी आयाशी के चक्कर में सब कुछ फराम हो गया. अम्मेर प्लमीजी आगे, तुझे चैसे जिल्दे नहीं देगे. तेरी करमों क कफ़र, तुछ सभूनने लेगे. पुष्चे, पुष्चे, पुष्चे. मैं मान्नी सकती, एक्के प्रमोथ ने पापजी को पारा होगा. थेसा नहीं हो सेकता. मैं क्यों कर्यो? मैं प्रमोथ को कैसे ब homelessness? झाल झाल जोड़ी बहु ने तो इस घर को परवाद कर दिया है तो मैं इसे कभी माप ने करूगी परवाद कर दिया है तो इसने कम दोगी है तो मैंने बुलाएंजियें क८ में पापाजी के असली कादिलों को पकाड़ सेंगें यह क्या नया नाठगा तुमारा नाठग कौन कर रहा है यहां पर अभी पता चल जाएगा इस्पेक्टर साफ आप यह देखां इस्पेक्टर साफ तुम दोनों के हिंबर कैसे हुई है आरे कि एल जो यहां से पर अभी जी की बेरिती और मेरे तक पर काप्ण लावी बावी है आपजी है आप जिख़े हैं इसान को तुमारे ने बोखे की तो ही एंगा अबिची चलो अबिची चलो आप लगो ने ऐसा और आप ने अपने बेटे कोई फसा दिया यह सच है कि हमने अपने पती की हत्या की है लेकिन हम अपने पती की हरकतों से इतना तंग आ चुके थे और हम अपने बेटे परमोत को नहीं फसाना जाहते थे हम तो इस प्रेंग कांपो सजा देना चाहते थे लेकिन गलती सित्पर मोईद कमरे में आ गया और वो फस गया देखिए मैं मानता हूँ आपके प्रती की ज़िए लेकिन कामून को अपने हाथ में लेने का अधकार किसी को नहीं है देचलो इन दोनों को पर इस वेकिन साथ हमारी बात तो सुनियों इस प्रसाथ मैंने की दोशिश्च तो कीज़ें प्रावुट् मुझे माफ गए करने तभी मुझे मुझे लेकिन की बार भार में लेकिन की अपकते है लेकिन की बार में लेकिन साथ है झाल झाल